तो फ्रेंड्स, जैसा कि आप देख सकते हो मेरे सामने आज रखा हुआ है कैनन का जो लेटेस्ट APS-C मॉडल है EOS R10, जो कि अभी लॉन्च हुआ है मात्र एक दो महीने पहले ही। मेरे पास अभी इसका डेमो पीस आया है, तो मैं आपको इसके पूरे फंक्शनिंग प्लस क्या-क्या फीचर हैं वो बताऊंगा आपको, और इसमें क्या-क्या एडवांटेज आपको मिलती है, क्या-क्या नए फीचर आए हैं, और लास्ट में बताएंगे इसकी प्राइस के बारे में। तो अंत तक हमारा ये वीडियो देखते रहिए आप। हेलो दोस्तों, मेरा नाम है विजय सिंह और आप देखना शुरू कर चुके हैं हमारा यूट्यूब चैनल DSLR14 world, जिसके अंदर आज हम बताने वाले हैं कैनन का जो ये नया मॉडल आया है, जो कि आप देख सकते हो EOS R10 नाम से। ये APS-C कैटेगरी का कैमरा है। माउंट जो है आर माउंट है, जो कि आर सिक्स, आर सेवन या आर फाइव, आर थ्री जो आते हैं सेम माउंट इसमें रखा गया। मतलब आर सीरीज़ के जो भी लेंसेज है वो विदाउट किसी एडाप्टर के डायरेक्टली लग जाएंगे, और एडाप्टर के थ्रू भी आप जो DSLR वाले लेंसेज हैं वो इसमें ईजिली लगा सकते हो। तो जो लेंस है इसमें दो लेंस किट के साथ में आता है। पहला तो आप देख सकते हो मेरे सामने अट्ठारह पैंतालीस है, दूसरा अट्ठारह से एक सौ पाँच भी। इसकी प्राइस में मैं आपको वीडियो के एंड में बता दूंगा दोनों की क्या प्राइस पड़ेगी और क्या आफ्टर डिस्काउंट आपको ये पड़ सकता है। बात करते हैं इसके फीचर्स की, तो शुरू करते हैं। मॉडल का जो नेम है वो है EOS R10 और ये 2022 के एंड में आया है, मतलब अभी जस्ट लॉन्च ही हुआ है, लेटेस्ट मॉडल ही है, दो तीन महीने ही हुए हैं मिनिमम। और माउंट की बात करें, आर माउंट है, जैसा कि मैंने आपको बताया 55 mm का इसका डायमीटर है। सेंसर की बात करें तो APS-C CMOS sensor है, dual pixel AF second technology पे ये वर्क करता है। मेगापिक्सल की बात करें तो ज़्यादातर APS-C कैमरों में आपने देखा होगा सेम ही 24.2 मेगापिक्सल का इसका कैमरा है, जो कि APS-C के लिए सफिशेंट है, काफ़ी अच्छे मेगापिक्सल ये आपको देता है। FPS की बात करें तो इसमें दो टाइप के FPS देखने को मिलते हैं। पहला तो आता है 15 FPS, मतलब 15 फ्रेम पर सेकंड जो है वो मैकेनिकल शटर पे है, और 23 FPS जो देता है ये, ये इलेक्ट्रॉनिक शटर पे देता है। तो आपको जैसे यूज़ करना है, आपको ज़्यादा हाई स्पीड FPS चाहिए स्पोर्ट फोटोग्राफी, बर्ड वॉचिंग के लिए, तो इलेक्ट्रॉनिक शटर का आप यूज़ कर सकते हो। फोर के, थर्टी पी और सिक्सटी पी के दो ऑप्शन देखने को मिलते हैं। सिक्सटी पी में हो सकता है एक क्रॉप करता है शायद, थर्टी पी में जो इसका पूरा APS-C sensor उसका फुल यूज़ करेगा। और फुल एच डी में आप बात करें तो एक सौ बीस पी पे ये आपको रिकॉर्ड करके देता है। साथ में स्क्रीन की बात करें तो सारे ही कैमरों में अभी जो आ रही है वो APS-C कैमरों में ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट वेरी एंगल स्क्रीन आ रही है, कुछ कुछ छोड़ दें तो, तो vari angle screen plus touch screen इसमें आपको पूरा देखने को मिलता है। प्लस व्यू फाइंडर की बात करूँ तो इलेक्ट्रॉनिक व्यू फाइंडर है, जिसका resolution three two point three six millennium dot E V F है, जिसमें मतलब व्यू फाइंडर में आपको बहुत ही क्लियर आपको देखने को मिलेगा। प्लस DGX इसका प्रोसेसर है जिसमें ई में आपको लैग देखने को नहीं मिलता है, ये भी बहुत अच्छी चीज़ है। बैटरी की बात करूँ तो एल पी ई सत्रह कैनन की जो बैटरी है, जो पहले भी कैमरों में लगती थी, वही सेम बैटरी इसमें भी लगेगी आपके। बैटरी बैकअप की बात करूँ तो ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट इस प्राइस रेंज के जो भी कैमरे आते हैं उनमें साढ़े तीन सौ से चार सौ शॉट का बैकअप आता है, जो कि आपको इसमें भी देखने को मिलता है। ईवी की बात करूँ तो माइनस चार ईवी तक लो लाइट में ये फोकसिंग कर लेता है, मतलब काफ़ी कम रोशनी में भी ये आपको काफ़ी फोकसिंग कर लेगा। प्लस साथ साथ ये देख सकते हो आप, इसमें जॉयस्टिक भी आपको देखने को मिलती है, जिससे कि आपको फोकसिंग ऊपर नीचे करने में काफ़ी ईजिली रहेगी। कंट्रोल वही सेम, पहले जो कंट्रोल्स थे ऑलमोस्ट वही देखने को मिलते हैं। और अभी जो कैमरे आ रहे हैं उनमें बिल्ट इन फ्लैश नहीं आ रही, लेकिन इसमें आपको बिल्ट इन भी एक फ्लैश देखने को मिलेगी, जिसकी फायर रेंज ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट साढ़े तीन से चार मीटर होती है। प्लस एक्सटर्नल फ्लैश शू भी दिया हुआ है, हॉट शू दिया है, जिससे आप फ्लैश एक्सटर्नल लगा सकते हो कोई भी। उसके अलावा मैं बात करूँ पॉइंट्स की, तो इसमें एक आपको USB type C direct charging point दिखता है और एक आपको एच डी एम आई पॉइंट है, और ये आपके थ्री पॉइंट फाइव नहीं, ये थ्री पॉइंट फाइव एम एम का माइक जैक भी यहाँ पे देखने को मिलेगा, तो ये भी आपके है। और रिमोट के लिए कैनन के जो रिमोट आते हैं, शटर रिलीज रिमोट, उनके लिए यहाँ पे एक पॉइंट और देखने को आपको मिलता है। और काफ़ी लाइट वेट बॉडी है इसकी, मात्र अगर बैटरी और कार्ड भी हटा दूं तो बॉडी की बात करूं तो लगभग 390 ग्राम के आसपास इसकी बॉडी बैटरी है, जो कि काफ़ी कॉम्पैक्ट, ये देख सकते हो मेरे हाथ में आराम से आ रहा है, छोटा सा कैमरा है, कॉम्पैक्ट और लाइट वेट ये बनाया गया है। प्लस यूट्यूब और लाइव स्ट्रीमिंग के लिए इसमें डायरेक्ट ऑप्शन दिए हुए हैं, मतलब कोई भी एडिशनल आपको चीज़ लेने की ज़रूरत नहीं है, आप डायरेक्ट इसकी जो टाइप सी केबल है उससे भी यूट्यूब पे लाइव स्ट्रीम कर सकते हो। सेंसर क्लीनिंग का ऑप्शन भी दिया हुआ है। और बात करें आईएस की, तो आईएस इसके लेंस में आपको देखने को मिलता है, बॉडी में इमेज स्टेबलाइजर नहीं है, डिजिटल इमेज स्टेबलाइजर बॉडी के अंदर मिलेगा, लेकिन जो मैन है वो आईएस आपको लेंसेज में ही देखने को मिलेगा, जो भी इसके दोनों लेंसेज आते हैं। आईएसओ की बात करूं तो फ़ोटो में बात करूं तो बत्तीस हज़ार तक इसमें आईएसओ आप शूट कर सकते हो, और वीडियो में बारह हज़ार आठ सौ एक्चुअल आईएसओ है। हाई वन के ऑप्शन की बात करूँ तो बत्तीस हज़ार से आप ज़्यादा से ज़्यादा मैक्सिमम इक्यावन हज़ार दो सौ तक लेके जा सकते हो, पर उसकी इतनी रिक्वायरमेंट नहीं है। प्लस वीडियो में बात करूँ तो पच्चीस हज़ार छः सौ तक हाई आईएसओ इसमें जा सकता है। उसके अलावा बात करूँ मैं ऑटो फोकस पॉइंट की, तो 651 ऑटो फोकस पॉइंट है, और पोजीशंस की बात करूँ तो 4503 पोजीशन फ़ोटो में है, और 3713 आपको मूवी में ऑटो फोकस पोजीशंस देखने को इसमें मिलती है। तो मैंने आपको हर तरफ से कैमरा दिखा भी दिया है। ग्रिपिंग काफ़ी अच्छी है, कॉम्पैक्ट है, पर साथ में ग्रिपिंग बहुत अच्छी दी है इस बार कैनन ने, तो ग्रिप काफ़ी अच्छी है, प्लस आपको काफ़ी कॉम्पैक्ट देखने को मिलता है। तो फ्रेंड ये था हमारा वीडियो, आशा करते हैं आज का वीडियो आपको पसंद आया होगा। पसंद आया तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करिए। Thank you very much.